मैं सोच सोच कर बहुत परेशान हो रहा हूं कि विदेश से बलेक मनी आ रहा है या फिर विदेश में वाइट मनी जा रहा है क्योंकि एक मोदी जी बलेक मनी विदेश से लाने की सोच रहा है शिरफ अब तक सोच रहा है वहीं दूसरा मोधी वाइट मनी विदेश में भेज भी चुका है जैसे ही नरेंदर मोधी की 15 लाख हम गरीबों को देने की तैयारी करते हैं कोई ना कोई पैसे लेकर बाग जाता है शाला अपनी तो किस्मती खराब है पहले मालिया साब ने वाट लगा दी और अभी नीरव मोधी ने दिमाग की बत्ती बुजा दी नई तो मेरे भी अकाउंट में 15 लाख आई जाते अभी तो मैं शिरब पती हूँ अगर 15 लाख आ जाते तो सोचों में लगपती हो जबा लगपती शाला अपने देश का सिस्टम ही खराब है पैसे अगर घर में रखो तो नरेंदर मोधी का डर पैसे अगर बैंक में रखो तो नीरव मोधी का डर और पैसे अगर आई टियल में लगाओ तो ललित मोधी का डर साला दिमाग का धई बन गया है इन मोधियों के सक्कर में है कोई बात नहीं शिरफ ये थोड़ा सा काम कर देना, मेरा ये एक थोटा सा संदेश निरव मोदी तक पहुंचा देना। पिर ये निरव मोदी जी आप जहां भी हो खुश रहना खुब तरक्की करना और आप बैंकों के करजे की चिंता बिल्कुल भी मत करना वो तो बैंक वाले हम लोगों से 10-10, 20-20, 50-50 और 100-100 रुपे करके वशूली लेंगे अगर फिर भी बैंक वालों को ज्यादा जरुत पड़ी तो मिनिमम बैलेंज 3,000 से बढ़ा कर 5,000 कर देंगे अगर फिर भी उनकी बरपाई नई हुई तो ATM यूज करने पर ट्रांजेक्शन चार्ज और बढ़ा देंगे हम लोगों को तो आदा तैन सब की, कभी कभी तो लगता है हम छोटे लोग कमाते इसलिए हैं कि आप जैसे बड़े बड़े लोगों के बैंकों का करजा बर सके हम लोग पैदाई साइज इसलिए हुए हैं आप बिल्कुल भी परेशा मत होना आपके बैंच गोठा लेका एक एक पैसा और वो भी ब्याज सहीत हम सभी गरीब देशवाशी वापिस करके सच्चे देश बक्त खहलाएंगे जै हिंज जै फारत तुमारा सुब चिन तक बिल्लू